दोस्तों आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे ऑटोकैड का यूनिट सेट करना। मतलब अगर आप एक सिविल इंजीनियर हो और बेसिक आप ऑटोकैड सीखना चाहते हो अपने सिविल इंजीनियरिंग ड्राइंग के लिए, तो सिंपली आपको सबसे पहला जो काम है वो होना चाहिए कि आपको सिविल इंजीनियरिंग का जो यूनिट होता है उसको सेट करने आना चाहिए। तो सिंपली मैंने अपना ऑटोकैड ओपन कर लिया है। इस समय मैं ऑटोकैड 2021 चला रहा हूँ, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो। तो अब हम बात करते हैं इसको सेट करने के लिए। तो सिंपल जैसे ही आप अपना ऑटोकैड ओपन करते हो, ऑटोकैड ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, सिंपल स्टार्ट ड्राइंग पे आपको क्लिक करते हो। तो सिंपल आप जैसे यहाँ पे ऑटोकैड स्टार्ट ड्राइंग पे क्लिक कर देते हो तो उसके बाद आपको यहाँ पे ग्राफ देखने को मिलता है। तो आपको करना क्या है, सिंपल यहाँ से ग्राफ आपको हटा देना है, ग्रिड मोड जिसे कहते हैं। तो ग्रिड मोड अगर आप हटाना चाहो तो हटाओ, मत हटाना चाहो मत हटाओ भाई, सिंपल आप यहाँ से हटा भी सकते हो। तो मैं यहाँ पे ऑफ कर देता हूँ। उसके बाद आपको यूनिट सेट करने के लिए आपको टाइप करना है यू एन। आपको जो यूनिट सेट करने का जो कमांड होता है वो होता है यू एन. आपको सिंपल यूनिट सेट करने पर यू एन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको इंटर प्रेस करना है। या तो आप इंटर प्रेस कर सकते हो या आप स्पेस बटन। यहाँ पे आपको ऑटोकैड टू डी में जो भी वर्क होता है वो इंटर और जो इंटर वर्क करता है ना, वहीं पे सेम आपको स्पेस बटन भी काम करता है। और कुछ कुछ जगहों पे नहीं भी काम करता है, पर अधिकतम जगहों पर स्पेस बटन आपके इंटर बटन के समान ही काम करता है। तो उसके बाद आपको यूनिट में यूएन टाइप करने के बाद इंटर जैसे आप प्रेस कर देते हो ना, उसके बाद आपको सिंपल यहाँ पे आपको लिखा हुआ मिल जाएगा टाइप प्रिसीजन, उसके बाद यूनिट स्केल। तो यहाँ पे आपको ये तीन चीजों को यहाँ पे चेंज करना है, बाकी सब चीजें वैसे ही छोड़ देनी है, आपको कुछ भी नहीं करना है। तो सिंपल आपको यहाँ पे टाइप में आना है। टाइप में आने के बाद आपको यहाँ पे आर्किटेक्चरल, अगर आप एक सिविल इंजीनियर हो तो आपको सिंपली यहाँ से आर्किटेक्चरल सेलेक्ट करना है। उसके बाद प्रिसीजन आपको रखना है वन बाई टू, आप वन बाई फोर भी रख सकते हो, वन बाई टू भी रख सकते हो। तो सिंपली अगर आप वन बाई टू रखते हो तो आपके जो भी डायमेंशन होंगे वो वन बाई टू तक लेंगे। मतलब अगर आप जीरो पॉइंट फाइव फीट या जीरो पॉइंट फाइव इंच भी देते हो तो वहाँ पे वो ले लेगा। तो सिंपल जो आर्किटेक्ट या सिविल इंजीनियर जो काम करता है वो फीट और इंच में काम करते हैं, कुछ लोग मीटर्स में भी काम करते हैं। तो आपको यहाँ पे जो भी आपके सबसे कम डायमेंशन, जैसे अगर आप फीट और इंच में काम कर रहे हो तो आपके जो सबसे कम डायमेंशन होगा वो होगा इंच, और जो सबसे अधिक होगा होगा फीट। तो आपको सिंपल यहाँ पे फीट और इंच में जो सबसे कम होता है उसको लेना है। तो सिंपल मैं इंच ले लूँगा। अगर आप मिलीमीटर लेते हो तो यहाँ से आपको मिलीमीटर आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो सिंपल इंच आपको सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपको कोई भी चीज़ में कोई भी परिवर्तन नहीं करना है। सिंपल आपको यहाँ से इसको कर देना ओके। ओके करने के बाद आपको क्या करना है, सिंपल यहाँ से फिर से आपको कमांड देना है डी, डी फॉर डायमेंशन आपको जब सेट करना है उसके बाद आपको इसके बाद देना है इंटर। अब जैसे आप यहाँ से इंटर करते हो, इंटर करने के बाद आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा। आपको यहाँ पे मॉडिफाई का ऑप्शन मिलेगा, आपको सिंपल मॉडिफाई पे क्लिक करना है। जैसे आप मॉडिफाई पे क्लिक कर देते हो तो यहाँ पे आपको सारी चीज़ें देखने को, लाइन, सिंबल्स, टेक्स्ट, फिट और प्राइमरी यूनिट। तो आपको सबसे पहले प्राइमरी यूनिट जो होगा वो आपको सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पे भी यूनिट फॉर्मेट जो होगा वो आपको डेसिमल दिखने का। तो यहाँ से आपको करना है आर्किटेक्चरल। आर्किटेक्चरल करने के बाद आपको जो प्रिसीजन है वो वन बाई टू। तो सिंपल प्रिसीजन सेट करने का जो मतलब है मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। यहाँ पे आप देखोगे तो ये जो डायमेंशन है इस समय वन बाई फोर तक दिखा रहा है, वन बाई फोर तक दिखा रहा है। अब जैसे ही से आप वन बाई टू करते हो तो यहाँ पे देखो जो हाफ है वो हट गया और सिंपल वन बाई टू भाग तक आपको जो भी डायमेंशन वो देखने को मिलेगा। जो यूनिट अगर आप डी ए एल करके डिटेल्स उसका देखते हो तो वहाँ पे आपको वन बाई टू तक देखने को मिलेगा सिंपल। उसके बाद आपको आना है टेक्स्ट में। टेक्स्ट में आने के बाद आपको यहाँ पे टेक्स्ट की जो हाइट होगी वो आपको सिलेक्ट कर लेनी है, तीन इंच, चार इंच, पाँच इंच, जितना भी आप रखना चाहते हो उस प्रकार से आप रख सकते हो। और इसे वर्टिकल में ये एबव होगा तो उसको सेंटर कर सकते हो। तो ये जो चीज़ें हैं यहाँ पे सेंटर में दिखने लगेंगी। तो आप इसी प्रकार से यूनिट सेट कर सकते हो। और सिंबल जो होगा यहाँ से आप यहाँ पे आर्किटेक्चरल का आप सिलेक्ट कर सकते हो। तो आपको सिंपली आर्किटेक्चरल ही सिलेक्ट करना है और उसके बाद आपको यहाँ से ओके करना है। ओके करने के बाद आपको यहाँ पे सेट करंट का ऑप्शन जो है इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको क्लोज कर देना है। उसके बाद आप जब भी कोई भी कमांड दोगे, जैसे अगर आपको लाइन देना है तो एल आपने कमांड दिया, इंटर प्रेस किया, उसके बाद आपको खींचना है तो आप यहाँ पे दे दो तीस फीट तीन इंच। मान लो मैंने सिंपल आपको देखने के लिए कर दिया। उसके बाद आप इंटर प्रेस करो तो जो आपकी लाइन है वो तीस फीट तीन इंच की हो गई। जैसे मैं अगर आपको करके दिखा दूँ तो यहाँ पे आप देखो, आपको मैं दिखा देता हूँ सिंपल देखो तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि 30 फीट 3 इंच का हमारी जो लाइन है वो बन चुकी है। तो आप इस प्रकार से इसको बना सकते हो और अपना यूनिट जो है वो सेट कर सकते हो। तो मुझे आशा है कि आप समझ गए होंगे कैसे यूनिट सेट करना है। और इसी प्रकार की अगर आप ऑटोकैड से रिलेटेड वीडियो देखना चाहते हो, सिविल इंजीनियरिंग से रिलेटेड, तो मैं ऐसे ही वीडियो डालता रहूँगा रोजाना। और इसका जो पूरा कोर्स है मैं आपको पूरा बताऊंगा कैसे आपको बनाना है, पूरा एकदम मास्टर बनाऊंगा यार। तो सिंपली अगर आप नए हो चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करो। टाटा बाय बाय, मिलते हैं आप नेक्स्ट वीडियो में।